क्या आपको लगता है कि kisan andolan की कामयाबी के बाद इस देश के राजनीतिक पार्टियों में, राजनीतिक दलों में इतनी ताकत है कि वो इस kisan andolan से ऊर्जा को ग्रहण करके, प्रेरणा लेकर वो सरकार के जो सरकार का सामना कर सकते हैं, सरकार को बता सकते हैं कि आप मनमानी नहीं कर सकते? क्या ये ताकत ये दिखाई पड़ती है आपको या नहीं दिखाई पड़ती है?
देखिए, जहां तक मेरा मानना है कि आज की ही घटना ले लें कि आज अगर संसद में दोनों कानूनों की वापसी का जो प्रस्ताव है वो केवल चार मिनट में पास पास हो गया और उस पर सर, सरकार ने बहस करने नहीं दी और इस मुद्दे पर विपक्ष बयानबाजी के अलावा और कुछ कर नहीं पाया। तो विपक्ष में जो ताकत आनी चाहिए वो पता नहीं किस कारण से विपक्ष में दिखती नहीं है लगातार बड़े बड़े मौकों पर। जैसे kisan andolan का ही मामला लें, kisan andolan के मुद्दे पर विपक्ष इसको मोबिलाइज करने में पूरी तरह से चूक गया। विपक्ष हमेशा दूर दूर रहा है kisan andolan से, दूर ट्वीट कर दिया, बयान दे दिया, लेकिन वो दूर दूर रहा kisan andolan से। और जो kisan andolan की जो सफलता है उसमें विपक्ष की कोई खास भूमिका मेरे ख्याल से नहीं रही। यहाँ तक कि जो लखीमपुर का जो कांड हुआ था, उस कांड के बावजूद विपक्ष जो है उस कांड को बहुत मजबूती से नहीं उठा पाया, सरकार पे बहुत दबाव नहीं बना पाया। मोदी सरकार की तो बात छोड़िए, योगी सरकार पे भी कोई दबाव नहीं बना पाया। और अगर सुप्रीम कोर्ट ने अगर उसमें लगातार जो है हस्तक्षेप नहीं किया होता तो जो कुछ भी जांच के नाम पर आज होता दिख रहा वो नहीं होता। तो मुझे लगता है कि नहीं, विपक्ष को ये सीखना जरूर चाहिए kisan andolan की इस मौजूदा सफलता से कि भाई अगर किसान सवा साल तक अपने संसाधनों से अपनी हर चीज को सहन करते हुए, सरकार के सारे अत्याचारों को सहन करते हुए, कील कांटे जो उनके उसमें बिछाए गए उन सबको सहन करते हुए अगर वो डटे रहे संकल्प के साथ, और केवल यही नहीं, उन पर तरह तरह से जो आक्रमण कराए गए, खालिस्तानी कहकर, देशद्रोही कहकर वगैरह वगैरह, इन सारी प्रताड़नाओं के बावजूद किसान जिस धैर्य के साथ दिल्ली को घेरे रहे और अपनी अपनी बात मन, मनवा पाने में सफल रहे, वो विपक्ष के लिए बहुत बड़ा सबक है। उसको सीखना चाहिए कि हम ऐसे सस्टेन्ड जो है कार्यक्रम कैसे चलाएं। बेसिकली हमारे यहाँ विपक्ष जो है वो आर्म चेयर विपक्ष हो गया, आराम कुर्सी का विपक्ष हो गया, जिसके पास एक ट्विटर हैंडल है, ट्वीट कर दिया, काम खत्म हो गया। तो ये इस मोड से विपक्ष को निकलना पड़ेगा, विपक्ष को सड़क पे आना पड़ेगा, विपक्ष को जनता के बीच में जाकर मुद्दों पर बहस करनी पड़ेगी, उनकी बात समझनी पड़ेगी, अपनी बात समझानी पड़ेगी।
जी
तो यहाँ जब तक विपक्ष ऐसा नहीं करता तब तक हम बहुत ज्यादा उम्मीद नहीं कर सकते।
ये जो बहुत लोग कहने लगे हैं कि देखिए किसानों ने तो नरेंद्र मोदी को को झुका दिया, और क्या आप इसको नरेंद्र मोदी की हार के तौर पर देखते हैं या इसको लोकतंत्र की जीत के तौर पर देखते हैं, या ये एक छलावा है?
नहीं, लोकतंत्र लोकतंत्र की जीत के तौर पे मैं बिल्कुल नहीं देखता इसको। दरअसल जो है वो आ, सच बात यह है कि अगर चुनाव नहीं होने होने वाले होते अभी फरवरी मार्च में तो ये कानून वापस लेने का कोई सवाल ही नहीं उठता। अगर ये चुनाव एक साल दो साल बाद होते तो सरकार को कहाँ फिक्र होती, सरकार को कोई फिक्र नहीं होती। दरअसल सरकार को के सामने चूंकि चुनाव है और चुनाव उत्तर प्रदेश में, चुनाव पंजाब में, चुनाव उत्तराखंड में, और सरकार के पास इस तरह की तमाम रिपोर्टें पहुंची कि kisan andolan पर सरकार के रवैये से बीजेपी को काफी नुकसान हो सकता है, और वो जगह जगह देखा गया, हरियाणा में देखा गया जहां बीजेपी नेताओं के खिलाफ लोगों को गुस्सा सामने आया, उत्तर प्रदेश में देखा गया, पंजाब में तो देखा ही जा रहा है। तो इन सारी इनपुट के बाद सरकार के पास कोई विकल्प नहीं था कि वो इन कृषि कानूनों को बनाए रखती। तो बेसिकली ये लोकतंत्र के सामने सरकार झुकी नहीं है। मुझे नहीं लगता कि सरकार की लोकतंत्र में कोई आस्था है। अगर लोकतंत्र में आस्था होती सरकार की तो सरकार इन बिलों की वापसी को लेकर के संसद में बहस कराने से क्यों भागती? क्यों क्यों आप बहस नहीं करा सकते भाई? आप बहस कराइए। लोकतंत्र की पहली शर्त है विमर्श। और आप ये सात साल में देखिए बीजेपी सरकार ने, मोदी सरकार ने किन मुद्दों पर विमर्श किया है विपक्ष के साथ। यहाँ तो एक तरफा है कि सरकार ऐसा सोचती है, बीजेपी ऐसा सोचती है, इसलिए ऐसा कानून बनेगा।
जी।
ये लोकतंत्र का मतलब नहीं है। लोकतंत्र का मतलब विमर्श होता है और विमर्श सभी लोगों के साथ होता है, जिनसे आप सहमत हो, जिनसे आप असहमत हो, आपके विचार जिनसे मिलते हो ना मिलते हो, उन सबसे बात करके तब आप एक बिंदु पर पहुंचते हैं, चाहे वो जो भी हो। हो सकता है बहुत से लोग उस विमर्श के बाद ही बहुत से लोग असहमत हो, हो सकता है, लेकिन वो विमर्श तो जरूरी है जो सरकार ने किसी मुद्दे पर आज तक सात साल में किया ही नहीं है। ये पहली बात है। तो इसलिए मैं कहता हूँ दावे के साथ कि इस सरकार की लोकतंत्र में कोई आस्था नहीं है। और ये जो किस कृषि कानून वापस लिए गए हैं, ये कृषि कानून वापस लेने लेना सरकार की केवल मजबूरी थी। और अगर चुनाव अभी दो तीन महीने में नहीं होते, दो साल बाद होते, तो ये ये kisan andolan दो साल तक किसान यहीं बैठे रहते और सरकार इनकी कोई परवाह नहीं करते।
जी।
वो इस बात से भी साबित है कि अगर सरकार को किसानों की इतनी ही परवाह होती या ऐसे ही सरकार झुक गई तो लखीमपुर खीरी के मामले में सरकार का रवैया देख लीजिए ना कि जो जिस व्यक्ति ने सरे आम सारे वीडियो हैं, किसानों को रौंद दिया, कुचल दिया, उसका पिता जो है अभी भी मोदी सरकार में मंत्री है, आप उसको हटाने की कोई बात नहीं करते। और उस व्यक्ति के खिलाफ भी अभी तक कोई भी ठोस कार्रवाई नहीं हो रही है।
जी।
उत्तर प्रदेश सरकार लगातार टाल मटोल कर रही है, हालांकि सुप्रीम कोर्ट लगातार उसको कह रहा है, उस पर दबाव बनाए हुए। इतनी सारी बातों के बावजूद अगर सर, यो, योगी सरकार का रवैया ये है तो मैं कैसे मान लूं कि नहीं ये सरकार जो है लोकतांत्रिक तरीकों से चल रही है।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।